नमस्कूर रिपर्विक भारत में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके स्ताथ शेखा शेर्मा और रिपोर्ट धमाका में आज सबसे पहले बात करेंगे जमु कशमीर की जमु कशमीर में सेन और आपको बता दें कि पुलिसे व्युक्त कारवाई हूई है पासिपोरा इलाके में सार्च ऑपरेशन जारी है बड़ी ख़पर आपको बता रहे हैं जम्मू कश्मीर के पुलवाबा में मुटबेड हुई है पुलिस और सेना की सैयुक्त कारवाई हुई है एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं जम्मू कश्मीर के पुलवाबा में पुलिस और सेना का सैयुक्त ऑपरेशन जारी है दोनों तरब सिभारी गोली बारी जारी है पुलिस और सेना के एक्शन में कई आतंकियों के फसे होने की खबरे भी सामने आ रही है डक्शन कश्मीर के फ्रासी पूरा और मुर्रन में आतं पॉइंट बंद कर दिये इस दोरान पुलिस और सीना ने तलाशी अभियान भी शुरू कर दिया है टेक्शी ड्राइवर पर हुए हमले के बाद दक्षिन कश्मीर में ये पहला ओपरेशन है जिसमें सीना और पुलिस सैंक्त ओपरेशन शुरू कर चुके है गेरा बंदियों और तलाशी अभियान के दौरान आतंकवादियों ने गोली बारी की पुलवावा, जिले के, फ्रासी पोरा और मुरन में ये मुर्भेड चल रही है इस दौरान सर्च ओपरेशन भी चल रहा है मौके पर और भी सुरक्षाबलों को बिलाए गया है और अबारे सही होगी, अरावत हमरे साथ जूचुके रुक कर लेते हैं उनका अरावत क्या कुछ अबडेट लगातार सेना और पुलिस का ये स्तायी उक्त ओपरेशन जारी है जी हाँ सुरक्षाबलों को कल रात सुचना में जी पुलमावा के मौरन एरिया में कुछ आथा है क्योंकि मौजुद्गी है उसके बाद पूरी एरिया को कॉर्डनान सर्च ओपरेशन में लिया गया था और अभी ये इंपुट मिल पा रहा है कि कॉम्बिंग ओपरेशन इस पर सुरक्षा बलों ने वहाँ पर शुरू कर दिया गया है हाला कि जो ओपरेशन स्पॉट है जो कि एक रेजिदेंस हाउस में कुछ आते क्योंकि मौजुद्गी थी जहां पर ये स्पॉट है वहाँ पर भी कॉम्बिंग ओपरेशन शुरू कर दिया गया है और ड्रोन से पूरी एरिया पर सर्वलेंस की जा रही है जोवन किश्मी पूरी स्पेशल ओपरेशन ग्रूप इस ओपरेशन में अभी लगी हुई है इसके साथ इंगिन आर्मी की स्पेशल फोर्सिस को भी बुलाया गया है जो कि इस ओपरेशन में अभी जा रहे है हाला कि अभी सुबा का समय है और लागता हम देख रहे हैं किस तरह से पूरी जितने भी इंट्रिव और एक्जिट पॉइंट से उनको सुरक्षा बलूने कंप्रिटी सील कर दिया गया है विजिलंस टीम ने बड़ी कारवाई करते हुए विववप कुमार जोकी केजडिवाल के निजी सचिपते उन्हें पत्से अटा दिया गया है क्योंकि आपको बताते चली कि 8 अप्रेल को ही विववप कुमार से इडी ने घंटो पूछताज की थी और उसके बाद उनकी जो निजी सचिप विववप कुमार भी जाज के दायरे में जबाए तो उन्हें विजिलन्स टीम ने बड़ी कारवाई करते हुए निजी सचिप पत से हटा दिया है बिल्कुल ऐसी देगराओं जीरो से अखिलेश हमारे सेयोगी अब ऐसा जुट गया है क्योंकि जब बिजलन्स टीम ने इस मामले के जाज की कि क्या वो एलिजिबिल्टी पूरी करते हैं विववप कुमार या नहीं करते हैं तो उसमें बहुत सी खामया पाई गई और इसके इसकी रिपोर्ट दी गई एल जी को इसके बाद एल जी आफिस ने ये कारवाई की है लेकिन हम आपको बता दें कि विववप कुमार अरविंद केजरिवाल के साथ तब से काम कर रहे थे जब अरविंद केजरिवाल दिल्ली में आर्टियाई एक्टिविस्ट हुआ करते थे उनके साथ काम किया करते थे लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उस योग गिता को भले वो नपूरी करते हो लेकिन अब मुख्यमंत्री बनने के बाद भी विभव कुमार को नीजी सची को रूप में अपॉइंट कर दिया जाए इस सराब घोटाला मामले में आप देखिए दो बार इडी पूस्ताच कर चुकी है दिल्ली जल घोटाला मामले में उनके घर पे छापा पड़ चुका है सारी चीजें उनसे पूस्ताच दो दो तिन तिन बार हो चुकी है तो ऐसे में ये सारी कडियों को जब जोड़ने की बा अर्विंद केज्रिबाल का हेल्थ मुलिटिन जारी किया गया है तिहाड पृषासन की तरफ से 11 दिन में एक किलो वजण बढ़ा है जबकि आम आद्मी पाथी कह रही थी कि वजण 4 किलो कम हुआ है। यह आम आदमी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा था, लेकिन हेल्थ बॉलिटिन जारी क्या गया है, तिहार प्रशासन की तरफ से जिसमें बताया गया है, कि 11 दिन में अर्विंद केजरिवाल का एक किलो वजन बढ़ा है, यह बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, देखें किस को लेकर अब सियासत शुरू हो गई है, जहां आमादी पार्टी ने आरोप लगाया था कि केजरिवाल की सिहत को लेकर खिलवार किया जा रहा है, और इसे भी जेल प्रशासन ने केजरिवाल को लेकर हेल्थ बॉलिटिन जारी कर दिया है, यह खास रिपोर्ट देखें केजरिवाल का वजन किसे नफा किसे नुकसार, वजन कम या जादा मेडिकल रिपोर्ट में खुला सा, दिल्दी के तिहार जेल में बंद मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल की सेह सुर्खियों में है, मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल को एडी ने शराव भुटाले मामले में मनी लॉंडरिंग केस में 21 मार्च को गरफतार किया था, उसके बाद 10 दिन तक उनसे पूछ ताच की गई, बाद में ट्रायल कोट ने एक अप्रैल को केजरिवाल को 15 दिन की न्याई खिरासत में तिहार जेल भेज दिया, केजरिवाल तिहार जेल में पिछले 11 दिनों से बंद है, सियम केजरिवाल की जेल जाते ही आम आदमी पाटी ने आरोखू की बोचहार कर दी, दिली सरकार में मंत्री आतिशी ने 3 अप्रायल को सोशल मीडिया पर केजरिवाल की सेहत का हवाला देते हुए बीजेपी को आड़े हाथ लिया और कहा कि अर्विंद केजरिवाल सीवियर डायबिटिक्स पेशन्ट है और उनका वजन करीब साड़े चार किलो कम हो गया है जो उनकी सेहत से खिलवाड है एक बार उनका शुगर लेवल 46 तक पहुँच गया जो किसी भी व्यक्ति के लिए जान लेवा साबित हो सकता है अर्विंद केजरिवाल जी का पिछले बारा दिन में साड़े चार किलो वजन घट गया है एक डायबिटीज का पेशन्ट होते हुए इतने कम समय में इतना जादा वजन घटना कई प्रकार की कॉम्प्लिकेशन्स पैदा कर सकता है केजरिवाल की सेहत को लेकर चल रही सियासत को विराम देते हुए विहार जेल ने अर्विंद केजरिवाल का हेल्थ बुलेटिन जारी किया जिसमें साफ हो गया कि केजरिवाल का वजन कम नहीं हुआ बलकि एक किलो बढ़ गया है मेडिकल रिपोर्ट की माने तो एक अप्रेल को केजरिवाल का बजन 65 किलो था जो आब 66 किलोग्राम हो गया है बीजेपी नेता राम विर सिंग विधूडी में आम आदमी पार्टी पर जम का निशाना साधा और कहा कि आम आदमी पार्टी बीजेपी को बतनाम करने की कोशिश कर रही है जेल के नियम अनुमती नहीं देते हैं कि अरविंद केजरिवाल जेल से सरकार चला सके तो अरविंद केजरिवाल को आज नहीं तो कल त्याक पत्र देना होगा नहीं तो कानून अपना काम करेगा शराब गुटाले से जुड़े मनी लॉंडरी मामले में एजी की गिरफतारी को चुनाती देने वाली अरविंद केजरिवाल की आजका को दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिच कर गिया है अदालत के सामने केज जिवाल का तर्ग था कि जान बूच कर लोग सभाचुनाओं से पहले गिरफतारी की गई है हाई कोर्ट से राहत ना मिलने की बाद केज जिवाल ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है ये तो 15 अप्रायल को नहीं पता चलेगा बियोरो रिपोर्ट रिपाब्लिक भारत और सीध है जतिन का रुक करेंगे हमारे सहीों के हमारे साथ जुड़े हुए जतिन देखे किस तरीके से आम आदबी पाटी लगातार प्रोदेशन कर रही है अज बिल्कुल देखे अर्विंद केजिवाल जब एक तारीक को तिहार जेल पहुचे थे तो उनका जब बेसिक चेक अप किया गया उसमें उनका वेट तकरीबन 65 किलो था लेकिन साथ तारीक को जब दुबारा से रूटीन चेक अप किया गया तो उनका वजन तकरीबन 66 kg हो गया तो ये बात तो बिल्कुल साफ है कि अर्विंद केजिवाल का वजन तिहार जेल के अंदर बड़ा है आम आधी पार्टी जो इस तरीके के आरोप लगा रही थी कि अर्विंद केजिवाल का वजन तकरीबन 4.5 किलो कम हो है तो कई न कई तिहार प्रसाशन ने जो हेल्थ बुलिटिन जारी किया उसमें इस बात की पुष्टी बिल्कुल नहीं होती है साथ ही आपको अदा दे कि अर्विंद केजिवाल शुगर पेशन्ट है इस तरीके के भी आमादी पार्टी दोर आरोप लगाए गए कि अर्विंद केजिवाल का शुगर लेवल 40 तक पहुच गया लेकिन एक तारिक से लेकर आज 11 तारिक हो चुके है और 10 तारिक तक का जो हेल्थ बुलिटिन तिहार जेल ने सामने रखा उसमें ये बात बिल्कुल साफ है कि वजन तो बड़ा ही है लेकिन बाकी जो पैरामीटर्स हैं चाहिए वो शुगर के हो या बीपी के हो अर्विंद केजिवाल बिल्कुल हेल्दी है जेल में उनको किसी भी तरीके की परिशानी नहीं है तिहार एड्मिस्टेशन का साफ तर पर कहना है कि कोट से जो जो चीजे बोली गई थी एड्मिस्टेशन को देने के लिए वो सब कुछ दिया जा रहा है रोज उनका बेसिक जो हेल्द चेक अप है तिहार जेल के अंदर सुबह भी किया जाता है और शाम को भी किया जाता है अलाकि वो शुगर पेशन्ट है घर का खाना उनको दिया जा रहा है जो टेबल कुर्शी उन्होंने मांगी थी अपने सेल के लिए वो भी उन्हें प्रोवाइट करवाई जा रही है तो जिस सरीके के ऐलिगेशन अर्विन केजिवाल की हेल्थ को लेकर आमादी पार्टी लगातार लगा रही थी कहीं न कहीं तिहाड प्रसाशन का ये हेल्थ बुलिटेन उन सभी आरोपों को बेबुनियाद बताता हुआ नजर आ रहा है और तिहाड प्रसाशन का ये कहना है कि जबसे अरविन केजिवाल जेल में पहुच है तो उनको किसी भी तरीके की परिशानी नहीं है हला कि जेल मैनुल का उनको पालन करना होगा और तमाम जो डारेक्शन्स है वो जेल के अंदर दी गई है आपको ये भी बता दें कि परसो अरविन केज़िवाल की जो पतनी है सुनीता केज़िवाल वो भी अरविन केज़िवाल से मिली थी कल आम अदनी पाटी ने एक प्सक्रेंट बहिंगी और बताया है कि वो लगातार अपनी पतनी के जरीए पार्टी से जूरी बाते जो हैं वो पब्लीकली कर रहे हैं और किस तरी nast के पार्टी को आगे बूबन करना है वो तमाम चीजे अरविंद केजवाल जेल के जरीएं र voluntarily बताते हो हैं टिकेटों की दावीदारी को लेकर दोनों के बीच में जो तनातरी शुरू हुई थी वो कम होने का नाब नहीं ले रही है एक रिपोट्स आपको इसी से जुड़ी दिखाते हैं अखिलेस आजम में टकराओ दो सीटों पर मचा कोहराओ रामपूर मुरादाबाद पर छिड़ा संगराम रामपूर में समाजबादी पाटी का मन मुटाओ अब खुल कर सामने आने लगा है दिल्ली की मस्जिद के इमाम मोहिबुल्ला खान के टिकेट को लेकर आजम खान और अक्रेश में तनातरी जारी है दरसल रामपूर आजम खान का गढ़ मना जाता है आजम खान इस वक्त जेल में है ऐसे में आजम खान अपने किसी चहती के लिए टिकट चाते थे सपा की तरब से मोहिबुल्ला को टिकट देना आजम खान को रास नहीं आ रहा है रामपूर में अजम खान का खेमा मोहिबुल्ला खान को बाहरी बता कर विरोद भी कर रहा है लेकिन मोहिबुल्ला खान का कहना है कि उनका घर रामपूर में है और वो दिल्ली में पढ़ने और काम करने गए थे रामपूर के साथ ही मुरादाबाद में भी टिकेटों के लेकर जिस तरह मारा-मारी चल रही है उसे लेकर बीजेपी ने भी चुटकी ली है कहा समाजवादी पार्टी में चल रही दोलफोर पार्टी को खत्म कर रही है हाला कि दोनों के जहड़े में सियासी नुकसान समाजवादी पार्टी का होना तय है क्योंकि इन दोनों सिटों पर कौन किसे जिताएगा और कौन किसे हराएगा यह कहना मुश्किल है कि प्यूर्पूर्ट रिपाब्लिक भारत प्रमारे सही होगी अजय हमारे साथ जुट चुके रुकर लेते हो उनका अजय महज आठ दिन बचे हैं जहां ये तैय हो जाता है कि चुना प्रचार कैसे कैसे करना है वहां समाजवादी पार्टी यहीं नहीं तैय कर पारी है कि किसे देना है कि बिल्कुल एक तरफ बीजेपी गेर लगाकर प्रचार में लगी हुई है रामपूर अलग-अलग हिस्सों में प्रचार करी हैं समाजवादी पार्टी में टिकेट को लेकर हमने देखा कि कि उस तरह की कल रही रामपूर को लेकर मुरादाबाद को अब ऐसी स्थिती में आजम खा के जो समर्तक हैं उनके वोटों का बिखराव दिखाई दे रहा है उनके समर्तकों की तरफ से जो नाम है फाइनल नाम की पहले ही आ गया था कि चुनाओं का भाइशकार होगा लेकिन अभी की स्थिती में क्योंकि मुरादाबाद में जो कुछ हुआ क् जो समर्तक है उनके बास्पा के उमीदवार है उनके पक्षमे जाते हुए भी दिखाई दे रहे तो निश्चिती आजम खा क्योंकि खुद जेल में और लगतार इनके जो इनकी राजनीतिक भविश्य है जो उनके वोटर्ज है उनके भविश्य की तमाम बास्चीत है लगत सार बिखराव दिख रहा है बीजीपी भी दावा कर रही है कि आज हम गाके समर्थकों का एक चंक उसको भी मिलने वाला एक हिस्से का वोट उसको भी मिलने वाला है तो यह बड़ा